चमोली के जोशिमट नगर में लगातार भूधसाव हो रहा है। चमोली के जोशिमट नगर में लगातार भूधसाव का दायरा भढ़ गया। पर बसे मारवाडी शित्र में बड़ा भूधसाव देखने को मिला। इसे जोशिमट का यही हाल देखने को मिल रहा है। लोग दिन रात डर के साय में जीने को मजबूर हो रहे है। ऐसे में लोग एक बार फिर से खौफ के साय में हैं। जोशिमट के मारवारी में बद्रिनाथ राश्य राजमार्ग से लगे हुए छेत्र में एक बार फिर से बड़ा भूधसाव देखने को मिल रहा है। बद्रिनाथ राश्य राजमार्ग 58 है जो कल रात अचानक से यहां पर पूरी तरह से धस चुका है। गारिया आरपार नहीं हो पा रही है। दरारे इतनी बड़ी। और इधर देख सकते हैं जो यह यहां पर जल्विद्दूत परियोजना जय प्रकास कंपनी का है। के मपान है घर है वहाँ पर दरारों की खबर कल्राथ चा रही हैं। यह फेल्ले बिद्दक στην है जो देखते हैं तो पहले वहीं की समास्ष्य थीघर है नीचे को लेबर केम से मारवाडी पूल तक पहुंच चुका है जिसमें ये कल से कुछ ज्यादाई इंच बाइंच ज्यादाई फैल दरार तो अब इसका करान कुछ भी हो पर खत्रा हम सभी को है कहां कहां दरार देखने को में यहां पर हमारे खेद होते हुए नीचे जाता है लेबर यह मेरा नाम पंकर जरावत है मैं मारवाडी वार्ड रहन वाला हूं यह काफी टाइम से मतलब छोड़ी चोड़ी दरारे थी बट कल रात को यह थोड़ा ज्यादा बढ़ गई है जिससे थोड़ा सा डर बना हुआ है मगानों में वहीं दरारे आज चूपी है जी आपका कह को आँ मेरा है जोड़ बहूत लंबी चोड़ी दरारे आ रह थी लेकिन अभी जो है यह थो है लूट रात को रहे रात दिन मन में डर लगा रहता है और इससे मुझे मैं तो यही काना चाह रहा हूं कि जहहां तक हो सके जो हम लोगों की मदद करे हमें इस बर्ट जो निजात दिलाने की किरपा करें दन्यों वार नमबर 2 कि इस्तिती है कितना लग रहा है यह रात को लोग सो रहे ने गर गर में दवार दिवाल नूँ वो जाने लगी मताब लोग पर्शान इस लोग अब क्या पथा यह अब लोग फिर तब लोग जो भी हम सब लोग को वह आगे पता सकते हैं यह जोशी मत का मारवारी जो अचानक से एक बार भूधासाओ क्योंकि जोशी मत का उपरी इलाका तो भूधासाओ में था लेकिन आज सुबर सुबर बदिनात राश्य राजमार्ट जेपी कंपनिया और मारवारी का वार्ड है पूरा भू उधासाओ के चलते दिवाल तूट चुकी है क्योंकि अभी तक कहीं पर भी तूट-फूट क्योंकि कल एक गोसाला तूटी थी लेकिन अब यह दिवाल तूटी है इसके बाद से अचानक से कल रात को दरार आ गई है जिससे लोगों में भै का माहौल है हर कोई डरा हुआ है कमल ने चिलोडी मारवाडी उत्राखन तक जोशी मठ के सिंगवार वाड इलाके के दो होटेल पहले खाली करा दिये गए मही कल देर राज से यहां आवाज सुनाई देने लगी तो लोगों ने यहां से बाहर आकर सड़कों पर ही आग जलाकर रात गुजारी तस्वीरों में आप देख सकते हैं कि जिस तरह से लोग रात को बाहर इस कड़ाके की ठन में आग जलाकर रहने को मजबूर हो रहे हैं तो सुबह की तस्वीर में आप देख सकते हैं कि होटलों में किस तरह से दवाब देखने को मिल रहा है मतारीक इन होटल के पीछे आठ से दस परिवार रहते हैं लोगों को डर है कि कहीं ये होटल गिरेंगे तो उनके मकान पूरी तरह से धुस्त हो जाएंगे हलाकि उन मकानों पर भी बड़ी दरारे हैं लेकिन लोगों में भय का माहौल लगातार बढ़ रहा है अब ऐसे में लोगों को यहां से शिफ्ट कराने की परशासन ने कावायद शुरू कर दी है इसमें अन्नी जगे से भी जैसे सूचना आई थी मनुरबाग शेत्रे में ही जहां पर लोगों के धर में थोड़ी दरारे थी थोड़ा बहुत दरारे और बढ़ने की सूचना रही है और इसी क्रम में हमने मनुरबाग वार्ट में ही होटल मॉंट व्यू के नीचे जो पर पांच परिवार रह रहे हैं जहां पर काफी दरार रही थी उनको नगरपाली का के डॉमेटरी में शिफ्ट कर दिया है चार परिवार वहां रह रहे हैं एक परिवार को खंड विकास के ऑफिस के पास में ही शिफ्ट किया गया है सब देख रही है तो क्या इधर भी सिंग कर रहा है जी देखे आज आपने देखा तो तैसील के भवन में भी कुछ हलकी सी दरारे दिख रही है तो इसको देखे तो थोड़ा सा लग रहा है कि ये दरार जो है मतलब जो ये थोड़ा बहुत एरिया दाइरा बढ़ते जा रहा है जो शिमर्ट से समधादा कमल नैंकिर पॉर्ट पॉर्ट